आज मैं बना रही हूँ पुदीने की चटनी। जिस तरह मैं बना रही हूँ उस तरह आप भी घर पे बनाओगे तो बहुत ही टेस्टी चटनी बनके तैयार होगी। इस चटनी को बनाने के लिए मैंने कुछ इम्पोर्टेंट टिप्स बताए हैं, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें। सबसे पहले हमें पुदीना चाहिए। पुदीना अपने हिसाब से कम ज़्यादा ले सकते हैं। एक दाना टमाटर, थोड़ा सा हरा धनिया, आठ से दस कलियां लहसुन की। लहसुन का फ्लेवर चटनी में बहुत अच्छा आता है। चम्मच जीरा, स्वाद अनुसार नमक, एक इंच अदरक का टुकड़ा, एक हरी मिर्च। अब हम मिक्सर का जार लेंगे। इसमें सबसे पहले हम पुदीना डाल देंगे, फिर हरा धनिया डाल देंगे। अब हम इसमें लहसुन डाल देंगे। अब हम इसमें टमाटर को रफली काट कर डाल देंगे। एक हरी मिर्च काट लेंगे। अगर आप ज़्यादा मिर्च खाते हैं तो दो या तीन भी डाल सकते हैं। अब हम इसमें अदरक काट लेंगे, इसके छोटे-छोटे टुकड़े कर लेंगे। ये जीरा डाल देंगे और नमक डाल देंगे। एक चौथाई चम्मच हम काली मिर्च डाल देंगे। यहाँ पर हम दो चम्मच पानी डालकर ढक्कन लगा देंगे। अब इसको मिक्सी ग्राइंडर में पीस लेंगे। आप चाहें तो इसे सिलबट्टे में भी पीस सकते हैं। हमने पुदीने की चटनी पीस ली है। इसकी थिकनेस बहुत बढ़िया हुई है और बारीक भी पिस गई है। अब हमने इसे एक कटोरी में ट्रांसफ़र कर दिया है। ये हमारी चटपटी पुदीने की चटनी बनकर तैयार है। आप इसे पकौड़ों के साथ या दाल चावल के साथ भी सर्व कर सकते हैं।